इसी रोड से पीछे काफिला है जाब सुप्रीमो पपु यादव का और यह डेलाबाद नावाद जो रास्ता है वहाँ पे कुछ समाशे भी हैं जो उनके आगमन को लेकर यहां पे खड़े हैं क्या कहना चाहिएगा पपु यादव के आगमन को लेकर कहीं भी जो है जन समस्या होता है वहाँ पर निशित रुप से हाजिर होते हैं और यहां एक बहुत बड़ी घटना घटी थी कलानपूर में जिसमें जो है दो लोग जो है अपना जो है मिर्थू हो गई थी दो लोगों के तो वैसे मिर्थे परिवार के संतावना देने के कुछ कहेंगे पूरे लोग ही जानते हैं कि किसी भी प्रस्तिती में आम जन के नेता हैं यहां जो घटना हुआ है उन्होंने इस मकाम तक पहुछाने के काम किया है इलाके की उस उनको बहुत-बहुत धन्यमाद यह लोग थे और सामने आप देख सकते हैं कि यह काफिला और आपको दिखाना चाहेंगे यह काफिला का अगला गारी है एक बार मैं दिखाना चाहूंगा कि बस उनका काफिला पहुंचेगा और यह दिखे काफिलाओं का गारी जो है आगमन शुरू हो गया है और पपुयादो अब थोड़ी दिर में उनकी काफिला जो है यहां पहुंचेगी और जैसा कि मैंने बताया कि आज 25 सेप्टेमबर 2023 को जिस तरह से डाल्मिया सेमेंट फैक्ट्री में दो मजदूरों की मौत ह हुई इसके बाद एक मजदूर अभी भी हाँ के इसके बाद ल्यातार के निताओं का आगमन सुरूँ हुआ And इसी आलोक में छेदी पस्वान आये थे लालन पस्वान जी आये थे चिराग पस्वान जी आये थे और कई निताओं का यहां आगमन हुआ था और आज देखिए सामने देख लिए जो हुटर है सैरन है वह पपु यादो की काफिला की है और सामने यह एंबुलेंस है इसको आगे जाने देखे अब अब काफिला वहां से इन करेगा आपको दिखा ही दूगा थोड़ी देर आप मेरे साथ बने रहेंगे मैं दिखाए दूगा